अखंड भारत के बयान पर पाकिस्तान की आपत्ति पर मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने मुंहतोड़ जवाब दिया है। सीएम मोहन ने कहा कि पाकिस्तान लाख आपत्ति जताए, हम सिंध को कैसे छोड़ सकते हैं? अखंड भारत हमारा सपना है और ये सपना खत्म नहीं हो सकता। देखिए ये खास रिपोर्ट।
सीएम मोहन यादव के एक बयान से हिल उठा पाकिस्तान। मोहन यादव ने अखंड भारत को लेकर दिया बयान तो तिलमिला गया पाकिस्तान। मोहन के बयान पर पाक ने जताई आपत्ति, संयुक्त राष्ट्रों से लगाई गुहार। पाक की आपत्ति पर सीएम मोहन ने दिया मुंहतोड़ जवाब। मोहन बोले, पाक की आपत्ति से अखंड भारत का सपना कभी खत्म नहीं होगा। अयोध्या में रामलला के प्राण प्रतिष्ठा के मौके पर मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने भारत को अखंड बनाने की बात क्या कही, पूरे पाकिस्तान में हड़कंप मच गया। इसके बाद पाकिस्तान ने प्रेस रिलीज कर आपत्ति जताई और संयुक्त राष्ट्रों से दखल देने की गुहार लगाई है। अब पाकिस्तान की आपत्ति पर सीएम मोहन ने एक बार फिर करारा जवाब दिया है। मोहन यादव ने कहा कि पड़ोसी मुल्क लाख आपत्ति जताए, लेकिन हम सब जानते हैं कि भारत पहले अखंड ही था। ननकाना साहिब सहित कई स्थल हमारे अतीत में अखंड भारत के हिस्से रहे हैं। पंजाब, सिंध, गुजरात, मराठा का जिक्र आज भी हमारे राष्ट्रगान में है। हम सिंध को अलग कैसे छोड़ सकते हैं? हमारा सांस्कृतिक अखंड भारत का सपना हजारों हजारों साल से रहा है। किसी के आपत्ति करने से बात समाप्त नहीं हो जाएगी, वो अपनी जगह स्थायी रहेगी।
देखिए, पाकिस्तान लाख आपत्ति जताई, हम सब जानते हैं कि सिंध से जो विस्थापित लोग यहाँ आए, शरणार्थी आए, उसके पहले तो अखंड भारत था ही। तो ननकाना साहब सहित जो हमारे अपने अतीत के अखंड भारत के हिस्से अगर रहे, उनको लेकर के तो हमारे लिए आज भी हमारा राष्ट्रगान में हम पंजाब, सिंध, गुजरात, मराठा, सिंध को अलग थोड़ी छोड़ सकते हैं। तो स्वाभाविक रूप से जब अयोध्या में भगवान श्री राम का मंदिर का एक तरह से प्राण प्रतिष्ठा हुई है और उस अवसर पर हमारा सांस्कृतिक अखंड भारत का सपना हजारों हजार साल से रहा है, तो कोई की आपत्ति करने से वो बात समाप्त तो नहीं हो जाएगी, वो तो अपनी जगह स्थायी रहेगी।
गौरतलब है कि मोहन यादव मुख्यमंत्री बनने के बाद बड़े ही साइलेंट तरीके से काम कर रहे थे, लेकिन अखंड भारत के एक बयान से सीएम मोहन यादव इंटरनेशनल लेवल पर ट्रेंड करने लगे हैं। Bureau report, MP news, Bhopal.